Priyanka Chahar Choudhary का हर एक्शन लोगों को क्यों पसंद आता है? आखिरकार क्यों कहा जाता है कि प्रियंका घर में रियल है? चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में। मैं हूं Aditi शर्मा। तो दोस्तों, कल बिग बॉस के घर में बहुत सारे गेम्स खेले गए, बहुत सारी एक्टिविटीज हुई, हर्ष और भारती आए थे और उस दौरान एक गेम ये भी खेला गया कि आपको घर वालों को एक टैग देना है। आपके पास एक टैग आएगा, उसके हिसाब से आपको तीन सदस्यों को बुलाकर जो है रैंक देना है, फर्स्ट सेकंड थर्ड नंबर पे उनको रखना है। तो प्रियंका की जब बारी आई तो उनके पास टैग था गधे का, यानी कि गधा यानी कि बेवकूफ, जिसके सामने सब कुछ है, उसको सब कुछ समझाया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी उसको चीजें समझ नहीं आ रही। तो यहाँ पर दोस्तों प्रियंका ने वो टैग जो है नंबर वन पर उन्होंने रखा था शालीन को, दूसरे नंबर पर थी टीना और तीसरे नंबर पर थी सौंदर्या। अब यहाँ पर अगर बात ग्रजिस की ही हो या फिर बात यही हो कि मुझे उन लोगों के साथ अच्छे अच्छे बन के रहना है, उन लोगों की कमियां खामियां उनको नहीं बतानी जो कि मेरे साथ दोस्ती निभा रहे हैं या मेरे साथ बात करते हैं, लेकिन यहाँ पे प्रियंका ने ऐसा नहीं किया जो कि कुछ लोग करते हैं। वो अपने दोस्तों की कमियां खामियां बिल्कुल भी नहीं गिनवाते, क्यों? ताकि उनका रिश्ता बेहतर बना रहे, ना कि वो ये सोचते हैं कि मेरे दोस्त की अगर ये कमी है और अगर मैं बताऊंगा तो वो इसे ठीक भी तो कर सकता है ना। तो यहाँ पे दोस्तों प्रियंका ने शालीन, टीना, सौंदर्या को चुना। देखा जाए तो सौंदर्या के साथ भी उनकी दोस्ती रही है एक टाइम पे, टीना और शालीन के साथ भी उनकी भरपूर मात्रा में बात होती है घर के अंदर, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने गधे का टैग उनको दिया क्योंकि गधे वही नजर आ रहे, सब कुछ दिखाया जा रहा है उनको, लेकिन उसके बावजूद भी कंफ्यूजन बना हुआ है। उसके बाद भी उनको सबका वैलिडेशन चाहिए घर के अंदर कि नहीं नहीं हम फेक लग रहे क्या, हम फेक लग रहे क्या। तो ये सारा सब कुछ होने के बावजूद, salman khan के कहने के बावजूद भैया और किसका वैलिडेशन चाहिए। तो यहाँ पर दोनों ने खुद भी कबूल कर लिया कि हाँ हम सबसे बड़े गधे हैं। तो दोस्तों देखा जाए तो प्रियंका की यही रियल साइड जो है लोगों को बहुत पसंद आती है कि वो शुगर कोट करके चीजें नहीं बोलती, जो है वो है। आप सभी को क्या है कहना कमेंट्स में जरूर बताइए।